अगर आपने आठ या दस साल पहले किसी कंपनी में काम किया है और आप epfo यानी एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड के तहत registered थे, परंतु आपके पास उस समय का आपका PF नंबर और uan नंबर अभी अवेलेबल नहीं है। होता क्या था दोस्तों कि बहुत सारे कर्मचारी किसी कंपनी में काम करते थे, आठ या सात महीने तक काम करते थे, उसके बाद में दूसरी कंपनी में काम करने लग जाते थे। उस समय आपका PF नंबर दूसरी कंपनी में काम करते थे तो बदल दिया जाता था। आज की तरह नहीं होता था कि एक uan नंबर अगर आप कंपनी बदलते हैं तो वही uan नंबर आपका हर समय अवेलेबल होता था। उस समय ऐसा नहीं होता था, आपका कंपनी छोड़ते थे, दूसरी कंपनी पकड़ते थे, उस समय आपका PF नंबर बदल दिया जाता था और उस समय का कॉन्टैक्टर से अभी तक आपका संपर्क नहीं हो पाया है या उस कॉन्टैक्टर ने आपको उस समय का PF नंबर नहीं दिया है। तो दोस्तों, इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कैसे आप उस PF नंबर को जान सकते हैं, यानी uan नंबर को आप जान सकते हैं और उसको कैसे एक्टिवेट करा सकते हैं। नमस्कार, मेरा नाम है शुभराम सरोवर और आप देख रहे हैं Shubham Technical.
सबसे पहले लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियोस पाने के लिए अब भी हमारे चैनल Shubham Technical को सब्सक्राइब कीजिए और साइड में जो बेल आइकन आ रहा है उस पर क्लिक कीजिए।
पचास रुपये paytm cash रन करने के लिए अभी अपने फ़ोन में डाउनलोड करें 4fun app, link video के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। PF नंबर और uan नंबर पता करने के लिए सबसे पहले आपने साइन इन करना है unified portal dot G O V dot in पर। अगर आपको नहीं पता कैसे कहाँ से आप इस साइट पर आएंगे तो मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दूंगा, वहाँ से सीधे ही आप इस साइट पर पहुँच जाएंगे। उसके बाद दोस्तों आपके सामने ये चार ऑप्शन निकल कर आते हैं, जिसमें you know your uan status पर आपने क्लिक करना है। दूसरे नंबर वाला ऑप्शन जो दिखा रहा है ये वाला ऑप्शन पर आपने जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक नया विंडो खुलकर सामने आ जाता है कुछ इस प्रकार से। इसमें इस पर आपसे पूछ रहा है आपकी मेंबर आईडी या uan नंबर। तो अभी आपके पास ना तो मेंबर आईडी है ना uan नंबर है, तो उस कंडीशन में आप अपना आधार नंबर इसमें registered आधार नंबर इसमें डालें, या जो पैन नंबर registered उस समय आपके अकाउंट में था वो पैन नंबर इसमें डालकर आप अपना PF नंबर जान सकते हैं। उसके बाद में ये आपसे नाम पूछ रहा है, एज it is name आपने जो उस समय आपके PF अकाउंट में होगा वो वाला नाम आपने यहाँ पर लिखना है। अगर गलत नाम लिखेंगे तो ये दिखाएगा नहीं। और तीसरे नंबर पर पूछ रहा है आपसे डेट ऑफ बर्थ, उस समय आपके Employer ने या आपने जो डेट ऑफ बर्थ बताई थी वो वाली डेट ऑफ बर्थ ही आपने यहाँ पर लिखनी है। अगर गलत डेट ऑफ बर्थ डालेंगे तो ये एक्टिवेट नहीं होगा। उसके बाद में आपने अपना Mobile number, जो, जो भी Mobile number आप इसमें registered करना चाहते हैं वो Mobile number आप इसमें एंटर करना है। तो चलिए मैं इसमें Mobile number वगैरह सब कुछ इसमें एंटर कर लिए हैं। उसके बाद में अभी आपसे पूछेगा आपका कैप्चा कोड। ये कैप्चा कोड आपको दिखा रहा है, इसमें पाँच अंकों का कैप्चा कोड दिखा रहा है। अगर कैपिटल में है तो आपने वो कैपिटल में लिखना है, अगर स्मॉल लेटर में है तो वो आपने स्मॉल लेटर में एज it is इसमें लिख देना है। उसके बाद गेट ऑथराइजेशन पर क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार से न्यू टैब ओपन हो जाता है। उसके बाद में आपकी जो Mobile number इसमें लिखा हुआ था आपने, उस पर एक ओटीपी चार अंकों का जाएगा और ये यहाँ पर आपने I agree पर टिक मार्क करना है। उसके बाद में ओटीपी टैब आपका ओपन हो जाता है। तो मेरे पास ओटीपी आ चुका है, मैंने ओटीपी इसमें डालकर गेट वैलिडेट और ओटीपी पर पी पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप ओटीपी पर क्लिक करेंगे तो आपका जो Mobile number आपने registered इसमें किया था उस Mobile number पर आपका uan नंबर और PF नंबर आपके Mobile number पर पहुंच जाता है। तो कुछ इस प्रकार से आसानी से आप अपना PF नंबर और uan नंबर जान सकते हैं। तो दोस्तों यह है हमारी वीडियो, आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए।
They say you're only young once, young once, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for it. We live.